दाल चावल हो या फिर हो पराठा, रोटी, किसी के साथ ये आलू भिंडी की चटपटी सब्ज़ी खा करके देखिए, हर बार इसी तरीके से आलू भिंडी की सब्ज़ी आप बनाना चाहेंगे।
और इस
सब्ज़ी को बनाने के लिए आपको ज़्यादा तामझाम करने की भी ज़रूरत नहीं है, बिना प्याज लहसुन के ये आज की सब्ज़ी बनने वाली है। तो चलिए फिर आज की रेसिपी शुरू करते हैं आलू भिंडी की। रेसिपी शुरू करने से पहले हेलो गाइस, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Shashi's Tadka Kitchen में। चलिए आज की नई रेसिपी आलू भिंडी की सब्ज़ी कैसे बनाएँ बिना प्याज लहसुन के, उसकी रेसिपी देख लेते हैं।
यहाँ
पर सबसे पहले मैंने लिया है अच्छे से धो करके, साफ करके, पोंछ करके भिंडी। तो भिंडी को जब भी आप ले तो उसको पहले अच्छे से पोंछ लीजिए, यानी उसमें पानी वगैरह नहीं होना चाहिए, अच्छे से पोंछ करके ही काटना है। और इतने बड़े साइज में काट लेना है और बीच से थोड़ा-थोड़ा हमें चीरा लगा देना है काट करके। तो कुछ इस तरीके से आप काट लीजिए और चीरा भी लगाते जाइए। और देखिए यहाँ पर भिंडी कट गई है मेरी। और पाँच मैंने आलू लिए थे मीडियम साइज़ के, उसे भी इस तरीके से मैंने काट करके ले लिया है, पानी में डाल दिया है अभी। भिंडी को काटने से पहले आप चेक भी कर लीजिएगा कि उसमें कीड़े वगैरह हैं कि नहीं। अब यहाँ पर गैस पर एक कढ़ाई रख दिया है और उसमें दो बड़ा चम्मच मैंने डाल दिया है सरसों का तेल। तेल जैसे ही अच्छे से गर्म हो जाएगा उसके बाद हम इसमें अपना कटा हुआ भिंडी डाल देंगे और इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर चलाते हुए खुला ही ऐसे इसको हमें 55% पका लेना है, यानी इसे फ्राई कर लेना है तेल में। तो इसे चलाते रहिए और इसको आप अच्छे से फ्राई कर लीजिए। जब ये 55% इस तरीके से कुक हो जाए, यानी पक जाए भिंडी, तब आप इसे एक प्लेट में निकाल लीजिए। तो ये पक गया है, अब इसे मैं एक प्लेट में निकाल लूँगी। ये आलू भिंडी की सब्ज़ी बहुत ही मज़े की बनती है। इसे आप नॉर्मल रोटी के साथ भी एंजॉय कर सकते हैं या बच्चों के टिफ़िन में पराठे के साथ भी दे सकते हैं। लंच बॉक्स में भी आप इस सब्ज़ी को एंजॉय कर सकते हैं। डिनर में भी अगर आपको खाना रोटी के साथ एंजॉय करना है तो डिनर में भी इस सब्ज़ी को एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही स्वादिष्ट बनती है ये सब्ज़ी। जिसमें मैंने भिंडी फ्राई किया था तो तेल बच गया था, मैंने उतना ही तेल लिया है। अगर आप और तेल का यूज करना चाहते हैं तो आपकी चॉइस है, मैं इससे ज़्यादा तेल नहीं डालूँगी। अब इसे में आलू को भी फ्राई करना है तो उसके लिए मैंने डाल दिया है आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच राई दाना, यानी सरसों के दाने मैंने डाल दिए हैं, और आधा चम्मच क्रश किया हुआ खड़ा धनिया और थोड़ा सा हींग। इन सभी को डाल करके तड़का लगा लिया है। उसके बाद आलू को डाल करके हमें कुरकुरा होने तक पकाना है। तो इसमें आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाल दिया है। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना है और सभी चीज़ों को डाल करके अच्छे से मिला लेना है। तो इसे कवर करते हुए, खोलते हुए इसको कुरकुरा होने तक हमें पकाना है लो फ्लेम पर। तो मैं कवर कर देती हूँ और पाँच मिनट इसको पकने देती हूँ। और लीजिए, पाँच मिनट बाद कुछ इस तरीके का आलू जो है पक गया है और कुरकुरा हो गया है। काफ़ी अच्छे से क्रिस्पी हो गया है आलू और पक भी गया है। अब इस स्टेज पर भिंडी जो हमने फ्राई करके तेल में रखे थे वो डाल देना है इसमें और डाल करके चार पाँच मिनट के लिए मिक्स करके अच्छे से इसको भी पकाना है। उससे पहले हम इसमें कुछ मसाले और ऐड करेंगे, जैसे एक चम्मच डाल देना है धनिया पाउडर। और अब यहाँ पर मैं डालूँगी दो टेबल स्पून अपना घर का बनाया हुआ सब्ज़ी मसाला। और ये वही मसाला है जो मैंने आप सभी को एक मसाले से पचास से भी ज़्यादा सब्ज़ी आप बना सकते हैं। यानी नेनुआ की सब्ज़ी की रेसिपी भी साथ में दी हुई है मैंने और इस मसाले की भी रेसिपी आप सभी को दी हुई है। तो आप इस मसाले को किसी भी सब्ज़ी में यूज कर सकते हैं। बहुत ही मज़े की ये मसाला है, बिना प्याज लहसुन के भी ये मसाला सिर्फ डालने से आपका ये सब्ज़ी बहुत स्वादिष्ट बनेगा। तो देखिए दो टेबल स्पून मैंने भर करके ये मसाला डाल दिया है। अगर आप ये मसाला नहीं यूज कर रहे हैं तो आप इसकी जगह पर आमचूर पाउडर और गरम मसाला और काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और तीखी लाल मिर्च पाउडर ये सभी डाल सकते हैं इसके जगह पर। तो देखिए यहाँ पर मिक्स करने के बाद चार पांच मिर्चों को इस तरीके से हाफ में कट कर लिया है और ये मिर्च तीखा बिल्कुल भी नहीं है, यानी कम तीखा वाला मैंने हरी मिर्च यहाँ पर इस्तेमाल किया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पर मिर्च का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो डाल करके अच्छे से मिला देना है और भिंडी डाला है तो थोड़ा सा मुझे नमक कम लग रहा था तो यहाँ पर नमक मैंने थोड़ा सा डाल दिया है। अब इसे हमें खुला ही चार पाँच मिनट के लिए पकाना है यहाँ पर। तो इसे अच्छे से मिला लेंगे, आराम से मिलाइए ताकि आलू जो है हमारे टूटे नहीं। तो मिला लेने के बाद चार पाँच मिनट के लिए खुला ही ऐसे ही आप पका लीजिए ताकि भिंडी के अंदर सभी मसालों का फ्लेवर अच्छे से चला जाए। तो इसके लिए हमें इसे चार पाँच मिनट के लिए पकाना ज़रूरी है, इससे ज़्यादा हमें नहीं पकाना है क्योंकि भिंडी को भी 55% हमने कुक कर लिया था और आलू तो ऑलरेडी पका हुआ है। तो देखिए चार पाँच मिनट के बाद आलू भिंडी की सब्ज़ी मेरी बन करके तैयार है। अब इसके ऊपर से आपकी चॉइस है आमचूर पाउडर या फिर नींबू का रस निचोड़ना चाहते हैं तो आप निचोड़ सकते हैं। मेरे मसाले में आमचूर पाउडर था इसलिए मैंने यहाँ पर नींबू का रस नहीं डाला है। तो इसके ऊपर से आप चाहे तो नींबू का रस निचोड़ दीजिए और गर्मा गर्म दाल चावल रोटी या फिर पराठे के साथ खा सकते हैं और यकीन मानिए जिसे भी खिलाएँगे उसे बहुत ही अच्छा लगेगा। फिर मिलूँगी एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching and take care, bye bye.